आज हम बात करने वाले कैसे टूल के बारे में जिसकी मदद से आप अपने वेबसाइट का पॉफॉर्मेंस देख सकते उसका SEO चेक कर सकते उस वेबसाइट का रांकिंग भी देख सकते और कोई भी कॉम्पेटिटर है उनके वेबसाइट का आप एनिलाइज कर सकते हैं तो जि भी next part आएगा उसमें आपको और भी information मिलेगा मैं इसमें बस आप से सबसे पहले इसमें मैं बात करने वाली हों keyword research का जो भी extension टूल है कौन कौन सा जिससे की मदद से आप keyword search कर सकते हैं उस रही हम बात करते है keyword research या कौन सा freak extension जिसकी मदद से आप अपने वेबसाइट को अपने से लेटेट कीवड को सर्च कर सकते हैं कांफी आधर सकते हैं तो सब से पहले बाट करूछ तो सबसे पहले जो भी इक इसलेशनशन फुल लिए द्व ओक इसलेशे और यवरा का सर्फर आप सर्फर या गूगल क्रोम के आपको right hand side में जो जिस related आप कोई भी keyword search कर रहे हैं तो उसे similar keyword आपको वो search करके दिखाएगा तो इससे आपको काफी easy हो जाता है keyword search करने में कौन-कौन से keyword आपको search करने चाहिए और कौन-कौन से keyword आप find कर सकते हैं आपको search करने की जरुवत नहीं है कि कौन सा keyword चूज करें कौन सा नहीं चूज करना चाहिए वहां पर उस keyword से related आपको search volume भी दिखाता है उसका CPC कितना है यह सब चीज भी आपको वहां पर mention कर देता है और दूसरी अगर हम free extension tool के बारें बात करें तो वह WMS everywhere है तो इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं यह भी आपके Google के interface पर जैसे आप login कर लें Google के interface पर आ जाएगा और वहां पर जो भी आप search कर रहे हैं keyword तो वह यह दो हैं जो free के बिल्कुल keyword research tool है और इससे आपको काफी help मिलेगा keyword research करके almost आपको काफी कुछ ऐसा सर्च करके देते हैं जो accurate देते हैं आपको easy होगा कोई भी blog website में यूज करते हैं जो search किया जा रहा है customer के through find किया जा रहा है अगर तीसे नहीं में बात करूं तो keyword everywhere दे रहा है तो यह आपको extra चीज में आपको बता रहे हूं तो अगर आपको अच्छा लागा तो जाके उसको भी आप देख सकते हैं चेक कर सकते हैं और इसका next part जो आने वाला है उसको भी आप ज़रूर देखिएगा उसके बारे में बात करेंगे कौन-कौन सा जो extension tool है जि